नमस्त दोस्तों मैं कुरा आर्य आप सब का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्य सनातर में आज आर्य प्रश्णोत तरीका दिन है लेकिन जितने भी हमारे पास में प्रश्णा आये हैं उनके अधिकतर के जवाब हम अलड़ी दे चुके हैं आर्य समाज में जाती प्रता है या नहीं बिल्कुल नहीं है मांसहर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए बिल्कुल नहीं करना चाहिए पूरी धरती के ऊपर 6 गुना अन पैदा होता है जितने की हमारी भूक है अधिकतर सड़ जाता है और उसका डिस्ट्रिब्यूशन सिस्टम अच्छा ना होने की वज़े से आज भी बहुत सारे लोग भूखों मर रहे हैं यह जो बचत खोरी है गोदाम खोरी है इस से बाहर निकलने की अवश्यक्ता है इसी तरीके के प्रशने थे और बहुत सारे ऐसे प्रशने हैं जिनके उत्तर आपको पूर्व की आरिया प्रशने उत्तरी में मिल जाएगा लेकिन आज का जो मुद्दा है वो बहुत खास है बह जड़ा ज़रूरी है पिछले दो दिन में यह जो गैप हुआ है उसमें बहुत सारी ऐसी जैनकारी हैं जो तो आप तक पहुंचानी थी फटा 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 सब को रोलाउट करते हैं तो शुरू करते हैं और यहां से बिना किसी अपचारिकता के पहला पॉइंट पहला किसी ठोस कदम उठाए ही जीत मिल जाए और वो ये ऐसा क्यों दिखाना चारे हैं वो हमारी समझ से बाहर है लेकिन वो इससे ये तो सिद्ध कर रहे हैं कि वो बंदा किसी लायक नहीं है और नरिंद्र मोदी उसके सामने हजार गुना बहतर नहीं बलकि लाख गुना बहतर हमा एन आई जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पर एक वीडियो मैंने देखा सबसे पहले कि राहुल गांदी लेशिस सेंटर फॉर डोकलाम क्राइसिस सेज चाइने इस स्टिल दियर एन यूज मैंने वहां उसको वीडियो को पूरा सुना तो उसने कहा कि यह जो डोकलाम में है वहाँ पर चीन की जो सेना है वहाँ उपस्तित है हमारी सरकार जो है वो पूरी तरीके से फिसल रही है फिसड़ी हो रही है और चाइना जो है वो हमारे देश की तरफ लगातार बढ़ रहा है ये चीज जो थी वो दिखा रही थी कि हाँ भाई बंदे के अंदर कुछ ताकत है कुवच है राजनितिक सुझबूझ थे हैं उसके पास में जो जानकारी है और मुझे बटा सके किक्या नहीं है अंतरराश्ट्रिय मुद्दों पर वो हम को हमारे साथियों को सब गूगल सर्च करना पड़ता है लेकिन रहूल गांधी के साथ में एक टीम है उसके साथ में सांजद लोग है उसके साथ में पहुँच है वो फ्रांस के राश्टरपती तक बात कर सकता है तो हाँ भाई उसकी बात में कुछ दम हो सकता है लेकिन जैसे ही वहां बैठे हुए पत्रकार ने या जो उनका एंकर होंगे और उन्होंने पूछा, कि यदि आप नेरेंद्र देता के स्थान पर होते, तो आप क्या करते? आप क्या करते? तो उसके बाद में देखा क्या कि रहूल गांधी ने पूरी तरीका से हतियार फैक दिए, अब मैं आपको पहले वो वीडियो सुनवाना चाहता हूँ जिसमें की राहुल गांधी जी ताबड तोड ताबड तोड बयान बाजी कर रहे हैं कि दोक्लाम में ये हो गया दोक्लाम में वो हो गया पहले वो वीडियो देखिए दोक्लाम is not an unrelated episode, it's not a one-off, it is not a border issue, it is a strategic issue, it is part of a sequence of events and दोक्लाम was a crisis that happened because the government is episodic, because the government and the prime minister views things very much from an event perspective. दोक्लाम, I view दोक्लाम as a process, at a point in a process, the prime minister views दोक्लाम as an event, so I would look at the process and I would tackle the process and I am pretty confident that दोक्लाम wouldn't have happened, because you could have stopped दोक्लाम if you were carefully watching the process. The other thing is that the words used are very interesting, the Chinese have withdrawn from the point of contact, they have withdrawn from where the altercation happened, the truth is the Chinese are still in दोक्लाम. अब आपने ये वीडियो देखा, वीडियो देखने के बाद में आपको लग गया होगा कि fully confident राहुल गांदी किसी विशे पर बोले चले जा रहे हैं, और वो एकदम confident दिख भी रहे हैं, ऐसे समय में तुरप का पत्ता ये ही होता है, कि एंकर ऐसे में ये पूछ ले कि यद ये ये हमारे भावी प्रधान मंत्री, ये हमारे PM in Waiting भाई राहूल जी गांधी का ये ये सीन है, ये उनका knowledge का स्तर है, कि बंदे से जब पूछा गया कि डोकलाम में यदि आप होते तो आप क्या करते, तो बंदा खुले तोर पर बताता है, जिनको English समझ ले आती है, उनको मैं बता देता हूँ, उनको नहीं कहा कि मैं डोकलाम के विशे में ज़्यादा जानकारिया नहीं रखता, इ तुम्हारा English सहीन है, तुम्हारे साइन सहीन है, तुम्हारे एटिकेट सहीन है, तुम्हारे मैनर सहीन है, तुम्हारा कुछ भी सहीन है, तुम अस्त व्यस्त हो, तुम बूरिश हो, गमार हो, जाहिल हो, और जब उनसे पूछा जाए, कि अगर आपको मुखा मिले, कि इसको बंदे को आप ठीक करो, सुधारो, उसको सिखाओ, तो वो कहे कि मैं खुद एक गमार हूँ और मुझे उन चीजों के बारे में कुछ भी नहीं पता, जिनकों की सिखाने के लिए आप मुझे कह रहे हैं, इस बंदे को जब इस NCC के बारे में पूछा गया तो इस बंदे को NCC क क्या है, बंदे को देश के अंदर जो पढ़ाई के दोरान चलती है, स्काउट गाइड शिक्षा चलती है, एंसीसी चलती है, उनके विशे में नहीं पता है, बंदे को आरेसस की फुल फॉर्म तक नहीं पता है, बंदे को नहीं पता है कि डोकलाम का विशे क्या है, ये कभी कभाग जो एड आजाते होंगे या न्यूस ब्रेक्स आजाते होंगे उसको देखकर ही अपनी राजनीती को सोच लेता है कि मैं बहुत परिपक्त हूँ और बंदिस जिब पूछा किया कि यदि आपको मौका मिले तो आप क्या करेंगे तो बंदा कहते हैं जो डोकलाम के विश प्रस्थ इसका जवाब दिया है मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ऐसी योजनाएं है जिनको के लेकर के मोधी के वोटर मोधी से आज परेशाना वो कह रहे हैं कि या तो हम किसी और पार्टर को वोट देंगे या तो हम नोटा दबायेंगे इस तरीके से हो सकता है कि मोधी कि क बढ़ाओ ना बढ़ाओ लेकिन उनके सामने जो दूसरा केंडिडेट खड़ा हुआ है प्रदानवंत्री पद्ध का उम्मिद्वार वह अपनी इजद इतनी जदा गिरा ले कि उसको देखते भी लोगों को गिन आए तो वह पहले वाले को ही चूल लेंगे बात करेंगे आज हम SCST और Atro City के उपर भी इस वीडियो में अभी सिर्फ इतना ही बहुत सारी बाते हैं continue आज करते चलेंगे